हेलो दोस्तो दोस्तो चुमेंट कश्मीर सिर्विस सेलेक्शन बोर्ड की तरफ से अभी की सबसे बड़ी अपडेट है जो की एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने से रिलेटिड है दोस्तो जैसा आप जानते हैं कल याने 9th मारिश को जेके SSB ने डेट रखी थी FAA का एक्जैम कार्ड को डाउनलोड करने के लिए लेकिन कल रात तक ये नहीं आई अब आज मौर्निंग में इस लिंक को एक्टिवेट कर दिया गया है अब आप अपना FAA का एक्जैमिनेशन कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं ओफिशल वेबसाइट से जो लिंक है वो में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपल इस वाली लिंक पे किलिक करना है इस पे किलिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है जो कि आप ये देख सकते हैं तो इस पे आपको क्या करना है सबसे पहले आपको सिलेक्ट पोस जो text box है इसमें आपको अपना application ID जो है वो submit करना होगा लिखना होगा उसके बाद नीचे जो तीसरा वाला text box है इसमें आपको data birth जो है वो लिखना होगा पहले आपको year लिखना होगा उसके बाद आपको month लिखना होगा और उसके बाद आपको day लिखना होगा नीचे लिखा गया है उसके बाद आफ लॉग इन करेंगे और लॉग इन करने के बाद आप अपना अपना Admit Card को डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर अगर आफ Admit Card जो ID है वो भूल गए हैं तो आपको इस वाले Option पे किलिक करना होगा Forget Application ID इस पे किलिक करने के बाद आप से कहा गया है Select Post तो यहाँ पर आपको Select Post करना है यान Accounts Assistant करना है उसके बाद आपको अपना Fathers का Name जो आपके बाप का नाम है पिता का नाम है वो यहाँ पर आपको लिखना होगा उसके बाद आपको लिखना है Data Birth आपकी क्या Data Birth है फिर से वही Format पहले आपको साल लिखना होगा उसके बाद Month और उसके बाद Date लिखना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर submit करना होगा उसके बाद जो आपकी further detail है वो आपके सामने आ जाएगी तो दोस्तों यह थी एक important information admit card को download करने से related लेकिन दोस्तों यहाँ पर साथ में यह भी कहना चाहूँगा जो जेके SSB के examination conduct हो रहे हैं यह apt tech company conduct कर रही है तो जो बहुत सारे aspirants हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हम एस company के अंडर में examination नहीं देंगे क्योंकि यह examination conduct करने वाली company यानि apt tech जो है यह कई सारे paper leak scam में involved है कई सारे status में इसको blacklist भी किया गया है हम यह नहीं चाहते कि हमारा future बुरबाद हो जाए कल को हमें भी जब result आए या selection list आए उसमें हमें scam जैसी news देखने को मिले जिससे हमारे साल जो है जिसमें हमने मेहनत की है वो जाया हो जाए क्योंकि अल्रडी हमारे 3-4 साल पहले से ही जाया हो गए हैं तो वो फिलाल पिछले दो दिन से continuously प्रोटेस्ट पे बैटे हुए हैं और वो request कर रहे हैं सरकार से कि इस company को यहां से हटाया जाए तो दोस्तों मिलते हैं आपसे एक next video में तब तक के लिए take care